किसानों द्वारा अपनी मांगों के समर्थन में आज पांचवे दिन भी कैथल में करनाल अंबाला बाइपास पर धरना देते हुए जमकर सरकार विरोधी नारे बाजे के परधर्शन करते हुए किसान धरने से करनाल बाइपास चौकर आए जहां उन्होंने परधान मंतरी, क्रिशी मंतरी और परदेश के मुखे मंतरी के पुतले जलाए किसान ने तर बलबीर सजूमा, धरमपार छोत और होशियार सिंग ने कहा कि भारतिय जनता पार्टी के नितावने चुनाव से पुर्ख किसानों को उनके लाग पहुंचाने के लिए स्वामिनातन आयो की रिपोर्ट लागू करने का वैदा किया था लेकिन सत्ता में आने के बाद सरकार अपने वायदों को भूल कर किसानों की कोई सूत नहीं ले रही जिस कारण किसानों को अपनी मांगों के लिए धरना परदैशन करना पढ़ रहा है उन्होंने दावा कि किसानों की इसरताल का बहुत बड़ा असर पढ़ता जा रहा है और आने वाले दिनों में क किसान अपना अंदोलन और तेज कर देंगे किसान नेताओं ने कहा कि सरकार की हडधर्मी के कारण आप जनता को दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है उन्होंने कहा कि मिल्क प्लांट्स चिलिंग सेंट्रों में दूद भारी मात्रा में कम पहुंच रहा है इसके साथ सब्जी म मंजियों में भी किसान अपनी सब्जीयां लेकर नहीं जा रहे है आम जनता को जो दिक्कत आ रही है उसकी जिम्मेवार पूरी तरह से सरकार है सरकार ने किसानों की मांगों को जल्स विकार नहीं किया तो किसानों का यह हैं अंदोलन और तीजी पकड़ लेगा कैथल से लो ने एफिडविट दे दिया कि हम यह अनलागु नहीं कर सकते हैं आपने देश के जो पर्दहान मंत्र है ररेंदर मोधी जी उनका पुत्रा भूका है और क health केंदर के जो मिकी मंत्रिया। पुत्रा भूका है और हर्याना पर्देश का जो मुख्या मंत्रिया मुनोर लाज दियुनका पुत्रा भूका है।